Hello guys, welcome back to my channel Smartiee Zone. So guys, आज हम बात करने वाले हैं RRB NTPC 2020 exam के बारे में। 1.26 करोड़ स्टूडेंट ने यहाँ पर फॉर्म फिलअप करा है और इसकी एग्जाम डेट अब डिक्लेयर की गई है और 28 तारीख यानी कि 28 दिसंबर से इसकी एग्जाम शुरू हो जाएगी। इसके बारे में हम लोग बात करेंगे कि आपको होम सेंटर मिलेगा या नहीं और फ्री ट्रैवल पास के बारे में बात कर लेंगे। और गाइज़ यहाँ पर इंपॉर्टेंट ये है कि इन लास्ट के डेज़ में आप कैसे अपने प्रिपरेशन को एग्जीक्यूट करते हो, तो कि स्ट्रैटेजी के थ्रू आपको यहाँ पर इस एग्ज़ाम में अपेयर होना पड़ेगा, अदरवाइज़ आपकी सिलेक्शन में यहाँ पर कुछ ना कुछ कमी रह सकती है। तो मैं जो स्ट्रेटजी बताने वाला हूँ, अगर आपके पास कोई अच्छी स्ट्रैटेजी है जिसको आप फॉलो करते हो, उससे आपको सक्सेस मिला है, तो आप उसी को फॉलो करो। अदरवाइज़ अगर आपके पास स्ट्रैटेजी नहीं है और आप फ्रेशर हो तो आप डेफिनेटली इस वीडियो को देखना। अगर आप 50% भी इस स्ट्रैटेजी को फॉलो करोगे तो डेफिनेटली आपका सिलेक्शन होके रहेगा। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे लास्ट 20 डेज़ में आपको कैसे प्रिपरेशन करनी है। मोस्ट हाई स्कोरिंग टॉपिक देखने वाले हैं कि मोस्ट हाई स्कोरिंग कौन कौन से टॉपिक होगा सब्जेक्ट वाइज, और मॉक टेस्ट में कैसे अपने स्कोर को इम्प्रूव करें, इसके बारे में आपको एक अच्छी सी टिप्स देने वाला हूं। तो ध्यान से इस वीडियो को देखना और इस वीडियो को लाइक जरूर से करना और शेयर भी कर देना। अगर पहली बार चैनल पे आओ तो सब्सक्राइब जरूर से कर लेना गाइस, क्योंकि यहाँ पर आपको बहुत सारे ऐसे वीडियोस मिलने वाले हैं। सो गाइस, सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में। सो गाइस, सबसे पहले जाना इंपॉर्टेंट है कि कौन-कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिस पर आपको फोकस करना है, जहां से आप ज़्यादा स्कोर गेन कर सकते हो। मैं आपको सिर्फ चार्ज अप करने नहीं आया कि मैं आपको चार्ज कर दूं, you can do it, you can do it. मैं हर एक लाइन के बाद ये मैं बोलता रहूँ कि आप कर सकते हो, आप कर सकते हो, ऐसे करने से कोई फ़ायदा नहीं होने वाला। आपको तरीका बताऊँगा तभी आप कर पाओगे। अब ऐसा हो गया कि जैसे मोबाइल को चार्ज करने की चार्जर आता है, मैंने आपको चार्ज कर दिया और थोड़ी देर बाद आप पबजी खेल रहे हो, जैसे मोबाइल में पबजी खेलते हैं अपने आप ही बैटरी लो हो जाती है, वैसे ही आप पढ़ोगे अपने आप ही आपकी बैटरी लो हो जाएगी। तो वैसा चार्ज अप करने से कोई फ़ायदा यहाँ पर नहीं होने वाला। आपको यहाँ पर तरीका बताना पड़ेगा कि आप किस तरीके से इस एग्ज़ाम को क्रैक कर सकते हो। तो सबसे पहले यहाँ पर जान लेते हैं कि हाई स्कोरिंग टॉपिक कौन-कौन सा है। सबसे पहले बात कर लेते हैं यहाँ पर मैथ के बारे में, ठीक है, कि मैथ की जो आपके यहाँ पर टॉपिक है इंपॉर्टेंट वो कौन-कौन सी रहने वाली है। तो हम सबसे पहले बात करें अगर यहाँ पर नंबर सिस्टम की, तो यहाँ से आपका एक से दो क्वेश्चन हर एक एग्जाम में रहता है, डेफिनेटली यहाँ पर भी आने वाला है। फिर आपका एलसीएम हो गया, यहाँ से भी क्वेश्चन रहेगा। और दूसरा यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है तीसरा जो है आपका रेशियो एंड प्रोपोर्शन, ठीक है, यहाँ से डेफिनेटली आपके एक से दो क्वेश्चन रहने वाले एग्जाम में। तो ये सारे टॉपिक जो है वो हाई स्कोरिंग टॉपिक है। बाकी आपको जितना भी टॉपिक दिया गया है उन सभी को करके जाना है, लेकिन सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चन आते हैं इन सारे टॉपिक से आते हैं। परसेंटेज से, यहाँ पर परसेंटेज से आपके दो क्वेश्चन मिनिमम रहने वाले हैं, ठीक है। रेलवे की एग्जाम की अगर हम एनालिसिस करें तो दो क्वेश्चन यहाँ पर मिनिमम आपके रहने वाले हैं। वही बात कर ले टाइम एंड वर्क का, तो टाइम एंड वर्क से यहाँ पर आपके एक क्वेश्चन रहेंगे, ठीक है, और दूसरा आपका रहेगा टाइम एंड डिस्टेंस से। इन दोनों को मिलाकर यहाँ पर हम बात करें तो दो से तीन क्वेश्चन रहेंगे, ठीक है।
कभी हो सकता है कि टाइम एंड वर्क से एक क्वेश्चन और पूछ दिया, ठीक है, दो क्वेश्चन पूछ दिए, इससे एक क्वेश्चन पूछ दिया, तो इन दोनों को मिलाकर यहाँ पर दो से तीन क्वेश्चन रहने वाले हैं। ना हम लोग S I and C I की बात करें तो यहाँ पर भी आपको सबसे ज़्यादा हाई स्कोरिंग टॉपिक देखने को मिलेगा। यहाँ पर भी मिनिमम मिनिमम यहाँ पर दो क्वेश्चन पूछा जाएगा और मैक्सिमम यहाँ पर दो से चार क्वेश्चन रह सकते हैं, ठीक है। तो मिनिमम यहाँ पर दो क्वेश्चन तो डेफिनेटली रहेंगे, लेकिन यहाँ पर चार क्वेश्चन तक भी पूछा जा सकता है इस टॉपिक से। फिर आपका आता है प्रॉफिट एंड लॉस, यहाँ पर भी आप मान के चलो तीन से चार क्वेश्चन यहाँ पर रहने वाले हैं, ठीक है। इस टॉपिक से भी यहाँ पर तीन से चार क्वेश्चन डेफिनेटली आएंगे। तो बाकी सारा जो आपका टॉपिक है उसको भी करके जाना है, और यहाँ पर ये जो टॉपिक है इनसे इतना क्वेश्चन आना ही आना है जितना मैंने आपको बताया है। यहाँ पर सबसे ज़्यादा हाई स्कोरिंग टॉपिक कौन कौन सा है वो मैंने आपको बताया है, ठीक है, ये देख सकते हो। अब बात करते हैं यहाँ पर गाइस कि जो Reasoning है उनमें कौन कौन से टॉपिक हाई स्कोरिंग है। Reasoning में आप सभी को पता है कि कोडिंग डिकोडिंग ऐसा कोई एग्जाम नहीं होता जिसमें पूछा नहीं जाता, और रेलवे में तो खासकर काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है। देखो आपका एग्जाम अट्ठाईस से शुरू होगा और वो चलने वाला है मार्च तक। तो बीच के जिनके एग्ज़ाम है, जिनके फरवरी में एग्ज़ाम है या जनवरी के बीच में है, उनको काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर एडवांटेज मिलेगा, क्योंकि उनको पैटर्न समझ में आएगा कि एक पैटर्न फॉलो कर रही है रेलवे। अभी जो प्रीवियस ईयर में एग्ज़ाम हुआ है उसकी मैं शिफ्ट वाइज एनालिसिस करके आपको बताने वाला हूँ कि कौन से शिफ्ट में कौन से टॉपिक को ज़्यादा रिपीट यहाँ पर किया जाता है। Reasoning हो गया, मैथ हो गया, General Science, सभी के यहाँ पर करके बताने वाला हूँ। तो अगर बात करें यहाँ पर मैथमेटिकल ऑपरेशन से, तो यहाँ पर जो क्वेश्चन है वो अब ज़्यादा आ रहे हैं। पहले यहाँ पर क्वेश्चन नहीं आता था, कम आता था, लेकिन जेई, ठीक है, जेई का जो आपका एग्जाम हुआ आरआरबी जेई का, उसमें मैंने आपको बताया था कि यहाँ से क्वेश्चन आएंगे और डेफिनेटली यहाँ से क्वेश्चन आए थे। काफ़ी सारे स्टूडेंट ने बोला कि सर आप बिल्कुल सही बोल रहे हो कि वहाँ से क्वेश्चन आए थे और बिल्कुल यहाँ से क्वेश्चन पूछे गए थे। जैसे कि क्वेश्चन क्या होता है कि अगर प्लस को माइनस लिखते हैं, माइनस को प्लस लिखते हैं, वैसा करके यहाँ पर इससे क्वेश्चन पूछा जाता है गाइस। तो यहाँ से आप एक्सपेक्ट कर सकते हो दो क्वेश्चन, एक से दो क्वेश्चन डेफिनेटली रहेंगे, मिनिमम एक क्वेश्चन तो रहेगा ही, दो क्वेश्चन आप यहाँ से एक्सपेक्ट कर सकते हो। कोडिंग डिकोडिंग से भी यहाँ पर दो क्वेश्चन मिनिमम यहाँ पर रहना ही है, ठीक है। वहीं अगर बात कर ले हम यहाँ पर सिमिलरिटीज़ एंड डिफरेंस की, तो इसमें भी सिमिलरिटीज़ एंड डिफरेंसेस की बात करें तो इसमें भी अगर बात करें तो यहाँ पर भी क्वेश्चन आपके मिनिमम एक से दो क्वेश्चन यहाँ पे रहता है, ठीक है। ब्लड रिलेशन से बात करें तो यहाँ पर बिल्कुल यहाँ पर एक से दो क्वेश्चन डेफिनेटली आपके हैं यहाँ पे, ठीक है। नॉर्मली यहाँ पर दो क्वेश्चन तो पूछा जाता है हर एक एग्जाम में, अगर आप देखो तो ब्लड रिलेशन से क्वेश्चन रहता है। सिलोजिज्म से बात करें दो क्वेश्चन यहाँ पर मिनिमम डेफिनेटली रहने वाला है, डेफिनेटली यहाँ पर दो क्वेश्चन रहेगा इससे। अब बात करते हैं यहाँ पर वेन डायग्राम से, तो वेन डायग्राम से एक क्वेश्चन रहेंगे। अगर यहाँ पर दो क्वेश्चन पूछा जाता है तो आपके जो यहाँ पर सिलोजिज्म है उसमें एक क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है। तो या तो इसमें दो क्वेश्चन पूछ देगा या इसमें एक क्वेश्चन रहेगा। अगर इसमें दो क्वेश्चन पूछा तो उसमें एक ही क्वेश्चन पूछा जाएगा, ऐसा यहाँ पर रहता है अगर पैटर्न की बात करें तो। तो और एनालॉजी से डेफिनेटली यहाँ पर दो से तीन क्वेश्चन आपके रहने वाले हैं, ठीक है। तो एनालॉजी भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उसको ज़रूर से यहाँ पर स्टडी करके जाना, अच्छे से करके जाना। इन सारे टॉपिक से क्वेश्चन ज़्यादातर रहते हैं, इसलिए मैंने इन सारे टॉपिक को सिलेक्ट करा है। वहीं अगर स्टेटमेंट एंड कंक्लूजन की बात करें तो यहाँ पर हर एक एग्जाम में पूछा जा रहा है और ज़्यादातर यहाँ पर दो क्वेश्चन तो रहते ही हैं, हो सकता है तीन क्वेश्चन भी पूछ दे, ठीक है। ऐसा यहाँ पर रहता है कि तीन क्वेश्चन भी आते हैं, लेकिन यहाँ पर मिनिमम दो क्वेश्चन आपके स्टेटमेंट एंड कंक्लूजन से पूछे जाते हैं। तो ये Reasoning की इंपॉर्टेंट टॉपिक हो गए। एंड बाकी आप General Awareness की देख सकते हो, General Awareness के सभी टॉपिक इंपॉर्टेंट है, इनको अच्छे से करके जाना, ठीक है। आप देख लो करंट इवेंट में जो भी अभी आपका करंट में हो रहा है वो सभी पूछा जाएगा। अगर बात करें यहाँ पर करंट अफेयर कितने साल के पूछे जाएगा, ट्वेल्व मंथ का, ठीक है। तो यहाँ पर आपके चांसेस कम है कि आप करंट अफेयर से कोई क्वेश्चन छोड़ोगे, ठीक है, क्योंकि वहाँ पर क्या होता है कि ट्वेल्व मंथ में सारा कवर हो जाता है। तो ट्वेल्व मंथ का करके जाओगे तो एक यहाँ पर अच्छा पॉइंट आपके लिए रहेगा कि आप क्वेश्चन करंट अफेयर का सारे कर पाओगे। फिर आपको यहाँ पर अगर खेल से बात करें, स्पोर्ट्स में करंट अफेयर में क्या पूछेगा, तो आपको पता है कि आईपीएल से मोस्टली अगर क्रिकेट से पूछा तो क्वेश्चन रहने वाला है, क्योंकि यहाँ पर 2020 में और सारे क्रिकेट मैच हुई नहीं, कोई टूर्नामेंट बड़ी हुई नहीं, तो यहाँ पर आईपीएल से ही क्वेश्चन ज़्यादातर रहने वाला है। अगर बात करें यहाँ पर करंट अफेयर में पूछा गया तो। फिर जो आपके इंपॉर्टेंट डेज़ है ये सब याद रखना है आपको, इंपॉर्टेंट इवेंट्स भी याद रखने हैं, ये सब यहाँ पर तो पूछा ही जाएगा, ठीक है। तो ये सारे टॉपिक है जो आप देख सकते हो, इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए। General Awareness में सारे टॉपिक करके जाओ, यहाँ पर सब इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ऐसा नहीं कि इसमें कोई हाईएस्ट स्कोरिंग टॉपिक, ये यहाँ पर फिफ्टी फिफ्टी चांसेस रहता है, कभी इससे पूछ दिया तो कभी जैसे एग्जाम आगे होगा तो वहाँ पर पैटर्न समझ में आएगा कि फिलहाल कहाँ से मोस्टली क्वेश्चन पूछा जा रहा है। ये आपका सिलेबस है। तो अगर आप यहाँ पर दो सब्जेक्ट को टारगेट कर लेते हो, जैसे कि थर्टी में से आप अगर मान लो ट्वेंटी फाइव भी लाते हो Reasoning में, क्योंकि ये सबसे ईजी पार्ट होता है आपका। दूसरा आपका मैथ है, तो मैथ यहाँ पर काफ़ी लोगों का वीक होता है, तो अगर आप ट्वेंटी भी यहाँ पर लाते हो तो आपके लिए ये बहुत ही अच्छी बात है, ठीक है। यहाँ पर ट्वेंटी लाओगे, यहाँ पर थर्टी लाओगे तो आपका यहाँ पर सिलेक्शन तो बहुत ईजिली हो जाएगा। General Awareness अगर आप थर्टी भी लाते हो तो बहुत जल्दी यहाँ पर आपको सिलेक्शन हो जाने वाला है। कितना हो गया टोटल आप जोड़ सकते हो, यहाँ पर कैलकुलेट कर सकते हो, थर्टी प्लस ट्वेंटी फाइव और प्लस आप यहाँ पर ट्वेंटी अगर लाते हो तो सोचो आपका स्कोर कितना होगा, तो सेवेंटी फाइव तक आप स्कोर कर सकते हो। अब 75 कर सकते हो, लेकिन मैंने ये जो कंडीशन बताई वो 75 का बताया जब आपका यहाँ पर लेवल ऑफ एग्ज़ाम हार्ड रहे तब, ठीक है। अगर मैथ से इजी क्वेश्चन पूछे गए तो आप यहाँ पर और अच्छे यहाँ पर मार्क्स ला सकते हो। बहुत सारे लोगों का ये लगता है कि अब मैथ से क्वेश्चन पूछा जा रहा है, मुझे इतना करके ही आना है, 85 प्लस करके आना है। बहुत सारे लोग ये टारगेट लेके चलते हैं और वहाँ पर कुछ तुक्का भी लगा देते हैं। ये सबसे बड़ी गलती है उनकी, क्योंकि लेवल ऑफ एग्ज़ाम भी डिपेंड करता है। मान लो कि अगर आप यहाँ पर अच्छी प्रिपरेशन करके जा रहे हो लेकिन सेवेंटी ही अटैम्प्ट आपका यहाँ पर हो रहा है, उससे ज़्यादा आपको समझ नहीं आ रहा, तो लेवल ऑफ एग्ज़ाम आपके लिए हार्ड नहीं है, पूरे वहाँ पर जितने भी स्टूडेंट बैठे हुए हैं एग्जाम सेंटर में सभी के लिए हार्ड है, तो सभी के अटैम्प्ट वहाँ पे कम होंगे। तो वो चीज़ ध्यान में रखो कि कभी भी ये ना सोचो कि 80 प्लस 85 प्लस मुझे कर ही देना है, अगर एग्ज़ाम कैसा भी हो, लेवल हार्ड है, फिर भी मैं यहाँ पर 85 के लिए मैं तुक्का भी लगा दूंगा। ऐसा गलती बिल्कुल ना करें, तुक्का आपके एग्ज़ाम को ख़राब कर सकता है। मॉक टेस्ट की बात करें, बेस्ट मॉक टेस्ट मैंने आपके लिए फाइंड करा है, जिसके लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, वो मेरे जो कि मेरे ऐप पर आपको मिलेगा। नीचे लिंक आपको दिया हुआ है, जैसे ही आप लिंक पे क्लिक करोगे आप ऐसे भी उसको सब्सक्राइब कर सकते हो, मेरे ऐप पर भी जाकर सब्सक्राइब कर सकते हो। मेरे ऐप का नाम है Smartiee zone, तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा इस मॉक टेस्ट का, उस पर क्लिक करो, ऐप डाउनलोड करने का ऑप्शन आएगा, डाउनलोड कर सकते हो, डायरेक्टली भी उसको सब्सक्राइब कर सकते हो बिना डाउनलोड किए भी, ठीक है।
तो ये मॉक टेस्ट जो है ये बिल्कुल यहाँ पर एग्ज़ाम पैटर्न पर बेस्ड है, जिसमें कि आप लाइफ टाइम के लिए इनरोल करते हो, ठीक है। ऐसा नहीं कि एक साल का ड्यूरेशन उसका एक्सपायर हो जाएगा, लाइफ टाइम के लिए आप यहाँ पर इनरोल करते हो। टोटल यहाँ पर कितने मॉक टेस्ट सीरीज है तो आप देख सकते हो 125 प्लस है। तो ये आप यहाँ पर फ्री कंटेंट भी देख सकते हो और इसको सब्सक्राइब ज़रूर से कर लेना। मैं खुद ये मॉक टेस्ट अटैम्प्ट कर रहा हूँ, इसलिए मैं बता रहा हूँ कि ये जो मॉक टेस्ट है ये आपके लिए यहाँ पर काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब मॉक टेस्ट कैसे देना है, देखो यहाँ पर क्या है कि 125 मॉक टेस्ट है, किसी की एग्ज़ाम यहाँ पर जनवरी में होंगे तो किसी के यहाँ पर मान लो फरवरी में है और किसी के दिसंबर में होंगे। तो आपको क्या करना है कि जिनकी एग्ज़ाम दिसंबर में है, मान लो 28 दिसंबर से स्टार्ट है तो फर्स्ट डे हो गया, सेकेंड डे हो गया, उनको क्या करना है, उनको मॉक टेस्ट अभी से अटैम्प्ट करना है। अब दो कैटेगरी के यहाँ पर स्टूडेंट होंगे, एक तो जिनका यहाँ पर मान लो कि प्रिपरेशन कंप्लीट है, बस उनको रिवीजन करना है। दूसरा ऐसा होंगे कि बीच में छोड़ दिए होंगे, अब उनको एग्ज़ाम डेट पता चला है तो वो वरी कर रहे होंगे कि अब क्या करूँ मैं। तो अगर आपका 80% भी सिलेबस कंप्लीट है तो बाकी के 20% जो आपका सिलेबस है उसको आप यहाँ पर उतने डिटेल में समझने की जरूरत नहीं। जैसे कि मान लो कभी Reasoning है, एक बार कॉन्सेप्ट समझो और प्रीवियस ईयर के ज़्यादा नहीं, एक टॉपिक से, ठीक है। मान लो कि आप Reasoning में सिलोजिज्म थोड़ा आपका वीक है तो उस टॉपिक से आप ज़्यादा नहीं, eight to nine question previous year का सॉल्व करो, आपका यहाँ पर वो टॉपिक स्ट्रांग हो जाएगा। इससे ज़्यादा करने की नीड नहीं है। कभी कभी क्या होता है कि एक ही टॉपिक से हम ज़्यादा क्वेश्चन कर लेते हैं, जिससे हमारे जो बाकी सारा टॉपिक है वो थोड़ा सा यहाँ पे वीक रह जाता है। तो ज़्यादा नहीं, प्रीवियस ईयर का आप eight to nine question solve करो हर टॉपिक से, डेफिनेटली आपका यहाँ पर वो टॉपिक स्ट्रांग हो जाएगा। मॉक टेस्ट में कैसे अपने आप को इंप्रूव करें, देखो मॉक टेस्ट क्या है कि कोई क्या करता है कि मान लो कि कोई फ्रेशर है, जैसे उसने कभी भी कोई एग्ज़ाम नहीं दिया, तो वो फर्स्ट है उसकी प्रिपरेशन अच्छी है, वो फर्स्ट डे मॉक टेस्ट यहाँ पर देगा और उसकी प्रिपरेशन अच्छी है, लेकिन उसका स्कोर कम आया, लाइक उसका स्कोर फिफ्टी आया, सिक्सटी, फिफ्टी या सिक्सटी के बीच में रहा और उसका एक्सपेक्टेशन था कि वो एटी फाइव ला लेगा। तो फर्स्ट डे दिया और वो थोड़ा सा डिप्रेशन में भी चला जाता है, सोचता है कि मैंने इतना अच्छा प्रिपरेशन करा, मैं मॉक टेस्ट में नंबर नहीं आ रहे हैं। तो देखो कभी-कभी क्या होता है कि मॉक टेस्ट जब अटैम्प्ट करते हो आप, अगर आप फ्रेशर हो तो आपको आइडिया नहीं मिलता कि टाइम मैनेजमेंट कैसे करें। कुछ चीज़ें होता है जिस पर आप थोड़ा सा ज़्यादा फोकस करते हो, टाइम थोड़ा सा आपका चला जाता है, जिसकी वजह से आपका स्कोर कम आता है। तो पहले आप ये देखो कि मॉक टेस्ट में आप कहाँ पर फंस रहे हो। अगर आप वहाँ पर फंस रहे हो जहाँ आपका वीक सेक्शन है, मान लो कि आपका Reasoning में कुछ वीक है, तो आप क्या करो, क्वेश्चन आपसे सॉल्व नहीं हुआ तो कभी भी तुक्का मत मारना, क्योंकि मॉक टेस्ट में अगर तुक्का मारोगे तो अपने आप को एनालाइज नहीं कर पाओगे। ठीक है, मॉक टेस्ट में कभी भी तुक्का मत मारना, उस टाइम उस क्वेश्चन को छोड़ दो। जब यहाँ पर आपका हो जाएगा तो उस क्वेश्चन को नोट करो, उस क्वेश्चन को सॉल्व करो और उस टॉपिक से यहाँ पर दो से तीन क्वेश्चन और करो। ठीक है, उस टॉपिक से दो से तीन क्वेश्चन प्रीवियस ईयर का करो। फिर आप यहाँ पर क्या करो, जिस भी टॉपिक का आपका वीक है आप उस टॉपिक को एक बार फिर से एनालाइज करो और दो से तीन क्वेश्चन प्रीवियस ईयर से जरूर से अटेम्प्ट करो। उसके बाद फिर अगला मॉक टेस्ट लगाओ, एनालाइज करके मॉक टेस्ट लगाओ। यानी कि अगर ऐसा नहीं कि आप एक दिन में तीन चार मॉक टेस्ट दे लिए आपका यहाँ पर स्कोर इंक्रीज नहीं हो रहा है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। आपको एक दिन में एक मॉक टेस्ट देना है अभी फ़िलहाल, उसके बाद अपने आप को एनालाइज करना है, उस टॉपिक को देखना है जिस टॉपिक में आपने गलती की है।
तो अगर खुद को एनालाइज करके यहाँ पर मॉक टेस्ट दोगे तो यहाँ पर फ़ायदा होगा। अगर एनालाइज नहीं करोगे, डायरेक्टली मॉक टेस्ट देते रहोगे तो कोई फ़ायदा नहीं होने वाला। चार पाँच ही मॉक टेस्ट दोगे आपका स्कोर बढ़ेगा ही नहीं, तो मॉक टेस्ट में नहीं बढ़ेगा फिर एग्जाम में आप कैसे बढ़ाओगे अपने स्कोर को। तो मॉक टेस्ट में स्कोर बनाने का एक ही तरीका है कि आप यहाँ पर थोड़े से एनालाइज करो खुद को। अगर आपका यहाँ पर मॉक टेस्ट में कम भी मार्क्स आ रहा है फिर भी आप तुक्का ना लगाओ, क्योंकि आप यहाँ पर एग्जाम में नहीं बैठे हो कि आपका अगर कोई क्वेश्चन मिस हो गया, तुक्का कहीं सही हो गया तो मेरा एग्जाम क्वालिफाई हो जाएगा, ऐसा नहीं है। एग्जाम में सब लगाते हैं, दो से तीन क्वेश्चन तो सभी तुक्का मारते हैं, ये बात तो रियलिटी है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या करना है, आपको बिल्कुल भी तुक्का नहीं लगाना है, आपको खुद को देखना है कि आप कहाँ पे हो, कितना मार्क्स आपका आ रहा है, उसका एनालाइज करके फिर आगे उस वीक जो आपका पार्ट है उसको स्ट्रॉन्ग बनाओ, उसके बाद फिर आगे यहाँ पर मॉक टेस्ट दो। तो ऐसे आप मॉक टेस्ट में अपने मार्क्स को इंक्रीज़ कर सकते हो। सो, मैंने जो मॉक टेस्ट आपको बताया वो मॉक टेस्ट एक बार ज़रूर से ट्राई करना, क्योंकि बहुत कुछ एनालाइज करके मैंने उस मॉक टेस्ट को अपने ऐप पर लाया है, ठीक है। ऐसा ही नहीं लाया, मैंने उसको देखा, एनालाइज करा है, जब मुझे वो बेस्ट लगा तभी मैंने उसको अपने ऐप पर लाया, ठीक है। तो उसको ज़रूर से जाकर देखना। अगर बात करें होम सेंटर की, होम सेंटर होगा या नहीं होगा, तो देखो यहाँ पर कुछ ऐसे सिटी है जहाँ पर नहीं भी हो सकता है। मोस्टली आपको होम सेंटर मिल जाएगा, लेकिन कुछ ऐसे सिटी है, मान लो कि जैसे कुछ ऐसा रीजन है जहाँ पर फॉर्म फिलअप ज़्यादा है, तो जहाँ पर मान लो कि आसपास ही रहेगा आपका कि एक सेंटर पर नहीं हो पा रहा है एग्ज़ाम, तो बहुत ज़्यादा यहाँ पर फॉर्म फिलअप भी है, तो वहाँ पर आपको हो सकता है होम सेंटर ना मिले, थोड़े से दूर जाना पड़े, लेकिन मोस्टली मोस्टली आपको यहाँ पर होम सेंटर मिल जाएगा, ठीक है। मोस्टली आपको यहाँ पर होम सेंटर मिल जाएगा, क्योंकि कोरोना वायरस है उसकी वजह से आपको मोस्टली यहाँ पर होम सेंटर मिल जाने वाला है गाइज। सो गाइज बहुत ही जल्द आपका यहाँ पर सिटी इंटीमेशन भी आ जाएगा और एडमिट कार्ड कब से डाउनलोड कर सकते हो ये डेट भी आ जाएगा। ऐसे तो अट्ठाईस का आपका यहाँ पर एग्ज़ाम शुरू, अट्ठाईस से शुरू हो रहा है, तो आप मान के चलो कि अट्ठारह से आपके यहाँ पर लिंक एक्टिवेट हो जाएंगे, जहाँ से आप अपने एडमिट कार्ड और फ्री ट्रैवल पास को भी डाउनलोड कर सकते हो। तो ये यहाँ पर कंप्लीट जानकारी है इसके रिगार्डिंग। जो भी आपका क्वेश्चन है आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करो, मैं बिल्कुल आपके क्वेश्चन का आंसर जरूर से दूंगा। आई होप कि आपको स्ट्रैटेजी वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करके एटलीस्ट एक ग्रुप में जरूर से शेयर कर देना गाइस। तो मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care guys.